सबसे पहले आपको desktop या मोबाइल के ब्राउज़र में जाना है और वहां पर टाइप करना है भूलेख और इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद जो सर्च में आपको फर्स्ट ऑप्शन शो होगा भूलेख, इस पर आपको सिलेक्ट करना है और आगे बढ़ना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने उत्तर प्रदेश सरकार की जो मेन वेबसाइट है वो खुलकर आ जाएगी। इसमें देखिए कई सारे ऑप्शन हैं, जिसमें से यहाँ पर लिखा है खतौनी। जैसे कि मैंने video के थंबनेल में बताया है खसरा और khatauni kaise nikale, तो देखिए ये ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है इंटर कैप्चा कोड, तो जो ये कैप्चा दिख रहा है आपको यहाँ पर इस बॉक्स में टाइप करना है। कैप्चा टाइप करने के बाद नीचे देखिए ऑप्शन आ रहा है सबमिट का, इस पर आपको क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इसे शुरू करने से पहले मैं एक जरूरी बात आपको बता देता हूं। यहाँ पर लिखा हुआ है जिन ग्रामों की वर्तमान खतौनी नहीं दिख रही है उन ग्रामों की रियल टाइम खतौनी देखी जा सकती है। जिस ग्राम की खतौनी रियल टाइम खतौनी में कन्वर्ट हो गई है, मतलब उसमें जा चुकी है, इसका डिटेल रियल टाइम खतौनी डैशबोर्ड पर देखा जा सकता है। तो इसके बाद जो मैं video बनाऊंगा रियल टाइम खतौनी के बारे में बताऊंगा, तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैं शुरू करता हूं। सबसे पहले आपको जनपद सिलेक्ट करना है, तो चलिए मैं जनपद सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद आपको तहसील सिलेक्ट करना है, तो चलिए मैं तहसील सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद आपको ग्राम सिलेक्ट करना है, तो जो आपका ग्राम है या गांव है वो आपको यहाँ पर सब गांव दिखेंगे इस तहसील और इस जनपद के। तो अगर आपको यहाँ से ढूंढने में आसानी होती है तो आप यहाँ से ढूंढिए, नहीं तो यहाँ पर देखिए लिखा है ग्राम का पहला अक्षर चुने। तो देखिए जैसे कि गांव का नाम है कच्छपुरा, तो यहाँ पर मैं क सिलेक्ट कर लेता हूँ। क सिलेक्ट करने के बाद जितने भी क से ग्राम के नाम है वो सब आ जाएंगे। तो जैसे कि मुझे कच्छपुरा सिलेक्ट करना है तो यहाँ देखिए मैं सिलेक्ट कर लिया। ग्राम सिलेक्ट करने के बाद आपको एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिख के आ रहा है जो मैंने सिलेक्ट किया है, जनपद इटावा, तहसील चकरनगर, ग्राम कच्छपुरा। उसके बाद देखिए एक बॉक्स आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें आएगा फसली वर्ष, जो उस समय चल रहा होगा आपको बाय डिफॉल्ट वही दिखेगा। तो चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको खतौनी ढूंढने के लिए चार ऑप्शन आएंगे। पहला तो खसरा गाटा संख्या, उसके बाद आएगा खाता संख्या, उसके बाद आएगा खातेदार के नाम द्वारा खोजे, चौथा आएगा नामांतरण दिनांक से खोजे। तो ये चार है, चार ऑप्शन है। इस तरह से आप इसमें डिटेल डालकर ढूंढ सकते हैं। तो जैसे कि मेरे पास खाता संख्या है तो मैं उससे ढूंढ लेता हूं। तो चलिए मैं खाता संख्या जो ऑप्शन उस पर सिलेक्ट करता हूं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर लिख के आ रहा है खाता संख्या भरे, तो नीचे जो नंबर्स है वहां से ही आपको सिलेक्ट करना है। तो चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूं।
खाता संख्या नंबर डालने के बाद यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ रहा है खोजें, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जब आपको डिटेल शो होने लगी, ये देखिए सारे डिटेल्स आ गई है खाता संख्या डालने के बाद। उसके बाद यहाँ पर लिखा है उद्धरण, इस पर आपको क्लिक करके पूरा डेटा देखना है। तो चलिए मैं इस पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद एक फिर से कैप्चा का ऑप्शन आएगा, वो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ बॉक्स में। कैप्चा टाइप करने के बाद यहाँ पर देखिए कंटिन्यू का बटन है, इस पर मुझे क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका खाता विवरण पूरा दिखेगा, मतलब खतौनी का पूरा डिटेल आ जाएगा। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ग्राम का नाम आ रहा है, परगना आ रहा है, तहसील आ रहा है, जनपद आ रहा है, फसली वर्ष शो हो रहा है 1 जुलाई 2014 से 30 जून 2020, भाग एक, और खाता संख्या जो मैंने टाइप किया था वहां पर ट्रिपल जीरो फाइव टू। उसके बाद यहाँ पर देखिए खाते का नाम, पिता, पति, संरक्षक का नाम, निवास स्थान, तो सारी डिटेल यहाँ पर आप आसानी से चेक कर सकते हैं। खसरा संख्या चेक कर सकते हैं, क्षेत्रफल कितना है, आदेश कुछ जारी हुआ है तो वो चेक कर सकते हैं, टिप्पणी चेक कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों कितना आसान है, सिर्फ एक मिनट के अंदर अपनी खसरा खतौनी निकालना। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe karna mat bhulna और इस video को like karna mat bhulna। और ये video आपको अगर जरूरी लगे तो इसे share करना भी मत भूलना। फिर मिलूंगा ऐसे ही एक नए video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।